किसी गाव में भगवान बुद्ध की धर्म सवा चल रही थी गोतम बुद्ध ध्यानमगन अवस्ता में बैठे चिंतन कर रहे थे तभे बाहर खड़ा कोई व्यक्ती चिला कर बोला आज मुझे इस सवा में बैठे की अनुवती क्यों नहीं दी गई सांथ सवा में उसके क्रोधी सब्द गुंजा मियान हो उठे लेकिन बुद्ध ध्यानमगन में ही रहे उसने पुना पहले से तेज आवाद में अपना प्रश्न दोर आया सिस्यों ने सवा की सांथी को बनाय रखनी के लिए भगवान बुद्ध से उसे अंदर आने की अनमती देने के लिए का बुद्ध ने कहा वह अंदर बैठने योग्या नहीं है वह अच्छूत है सिस्य आश्चरी में पढ़ गए और बोले भगवन आपके धर्में तो जाती पाती का कोई स्थान नहीं है कोई उचा नीचा नहीं है फिर यह अस्प्रिशता या अच्छूत कैसे है तब बुद्ध ने सिस्यो को समझाया और कहा आज यह क्रोध में है क्रोध से सांती एवं एकागरता भंग होती है क्रोधी व्यक्ती हिंसा करता है अगर वह सारीक हिंसा से बच भी जाए तो वह मांसिक हिंसा अवस्य करता है किसी भी कारण से क्रोध करने वाला मनुस्य अच्छूत है उसे कुछ समय तक एकाग में रहकर पस्चाताब करना चाहिए तब ही उसे पता चलेगा कि अहिंसा महान करता भी है परम धर्म है से समझ गए कि अस्प्रिसिता क्या है और अच्छूत कोन है तो ऐसा ही और स्टोरी सुनने के लिए हमारे वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब जरू करें